मार्निंग इस्टार एकेडमी के चैनल पर सभी दर्शवों का हम हार्दिक स्वागत करते हैं आज हम लोग कच्छा साथ गणित इकाई दो घातांग अभ्यास 2E की साथवी सवाल पढ़ेंगे इसके पहले वीडियो में हमने छे सवाल तक पढ़ा दिया है अब ही आईए हम साधार संक्या के रूप में लिखो क्या करना इसको साधार संक्या में लिखना है क्या करेंगे दो की 2.5 गुणे 10 गात 4 तो क्या हो जाएगा अब चलो आगे देखते हैं यह हो जाएगा 25 गुणे 10 की घात 4 अगर 10 अगर उपर जाएगा तो क्या हो जाएगा 10 घात माइनस एक हो जाएगा यह बराबर 25 गुणे यह हो जाएगा 10 की घात 3 इसका उलब क्या हो गया 3-0 लग जाएगे 25 क्या आगे 3-0 लगा दो एक दो तीन यह ही इसका अंसर हो गया अब आएगे दूसरी सवाल देखते हैं 1.75 गुणे 10 की घात 6 इसमें भी सेम ऐसे करेंगे इसको हटाएगे यह हो जाएगा एक 1.75 गुणे 10 की घात 2 गुणे 10 की घात 6 बराबर अब उपर जाएगा 10 की घात 2 तो क्या हो जाएगा 1.75 एक दो तीन चार यही आपका इंसर हो गया अब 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 आगली सवाल देखते हैं 1.21 गुणे 10 की घात माइनस 1.21 गुणे 10 गात माइनस 8 अब क्या है 1.21 गुणे 10 गात माइनस 8 अब यहां से प्लस माइनस माइनस हो जाएगा अब दोनों माइनस माइनस हैं तो क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा तो 1.21 गुणे 10 गात 8 गुणे 10 गात 2 है तो गुणा में गाते जुड़ती है चुकि माइनस 8 माइनस 2 है माइनस 10 हो जाएगा माइनस 10 की घात 10 अब इसमें ध्यान देने वह वाली बात लिए अगर माइनस है तो क्या होगा हो 1.21 के पीछे 0 लगेगा 121 के पीछे 10 अंक तक जाएगा हो तो जैसे 121 को मिला के जैसे 1 2 1 एक दो तीन हो गया अब कितना बज़ गया 7 0 बज़ गए कितना बज़ गया 1 2 1 इसको मिला किता सोना चाहिए एक दो तीन 4 5 6 7 8 9 10 पॉइंट आ गया यहाँ जीरो लगा दिया यह आपका एंच्वर हो गया भीटा अब आईए नेश्ट सवाल देखते हैं 4.5 गोड़े 10 किघात माइनस पाँच इसमें भी सेम ऐसे करेंगे 4.5 यहाँ बिदा सब्लों उटाएंगे यहाँ एक लिख देंगे यह जीरो उतर जाएगा गोड़े 10 किघात माइनस पाँच हो जाएगा अब क्या करेंगे बराबर 45 45 गोड़े 6 हो गया भी सेंगे इसमें भी 45 को ध्यान में रखके कितना 0 बढ़ा जाएगा 6 0 बढ़ेगा पैटानिस कुल लेके एक दो दो संख्या है यह हो गई है चार और बच रहे हैं चार जीरो पढ़ा देंगे यहां जीरो तसंख्या लो चार जीरो बढ़ा एक दो तीन चार फोर फाइब अब देख लो कितने अंगवे टिन पॉइंट सिक्स है ना ते एक दो तीन चार पांच च्छे पर आपका दो लो लग गया यही आपकी साधान संख्या हो गई वेटा अब आईए नेश्ट सवाल तू पॉइंट थी गोड़े दस कीघात माइनस साथ है इसमें भी सेम ऐसे करेंगे टू पॉइंट थी गोड़े दस कीघात माइनस साथ यहां पॉइंट पॉइंट यहां लगा दिया है यही आपका अंसर हो गया अब आईए यहली सवाल देखते है बेटा तू पॉइंट फाइब गोड़े दस कीघात माइनस चार बराबर क्या हो जाएगा तू पॉइंट फाइब गोड़े दस कीघात माइनस चार पॉइंट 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 गड़े नहीं फाइब गोड़े दस कीघात माइनस चार हो जाएगा इस्पुपर जाएगा तो दस कीघात माइनस एक लिखा जाएगा चार चार पिंगा पैटा पचीस को लेके दो अंक्वे हो गए बागी कितना बच गया तीन पच रहा है टीन जोड़ा जाता है तोनों को जोड के ई पीछे की सबीन जीरो लगेगा और जो प्लस वाली होती है उसमें क्या होता है सीधा जीरो पढ़ा देती है समने आगे की सब्सक्रेंब अभी देखो इसमें पीछे की साइट में लगाते हैं 0.00025 एक दो तीन चार पांच एक पांच गात है तिसमें पांच को लग गया आपका आपकी असाधान संख्या 0.0025 है पांच क्या है एक इलेक्टाम का द्रभिमान 9.107 गुड़े 10 गात माइनस 28 ग्राम है इसे साधान दसमलो बिंद में बदलने पर दसमलो बिंदु तथा अंक नव के बीच कितने सुनने होंगे क्या बोला है अब देखिए सवाल में 9.107 गुड़े 10 गात माइनस 28 है ग्राम क्या है अब इसे साधान बिंद में बदलो इसको क्या हो जाएगा 9.107 गुड़े 10 गात माइनस 28 अब क्या हो जाएगा बराबर 9.107 गुड़े 10 गात माइनस 28 बटे इसे लिख सकते हैं अब क्या हो जाएगा है चलो यहां पर करते हैं अब 9.107 गुड़े 10 गात माइनस 28 अब दस गात माइनस 3 ऊपर जाएगा तो माइनस 3 हो जाएगा 10 गात माइनस 3 हो गया अब क्या हो जाएगा 9.107 गुड़े अब क्या हो जाएगा 9.107 गुड़े 10 गात माइनस 28 अब क्या हो जाएगा अब क्या हो जाएगा दस अमलों के जो अंक है उनके पहले कितने सुनने लगेंगे मतलब 9 से लेके 107 तक कितने सुन लगेंगे इसमें क्या हो जाएगा 4 अंके माइनस हो जाएगा कितना 4 अंक इसको भी जोड़ा जाता है ना प्रोटल 31 अंके 0 लगेगा कितना जीरो लगेगा 27 जीरो लगेंगे कितना चार अगर 31 में माइनस 4 करो 31 जीरो लगेंगे 37 जीरो लगेंगे 27 सुनने लगाना पड़ेगा यही एंसर हो गया अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब करतीजिए बाए बाए थेंक्यू उसे बाए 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 शुल्ड़ लगेंगे